आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने snapchat के password को कैसे पता कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर ले और अभी तक तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो सबसे पहले हमें अपने फ़ोन के snapchat पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो हमें ऊपर की तरफ अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो हमें ऊपर की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग्स का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो हमें यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल रहा है पासवर्ड, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है forgot your password, तो हमें इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें दो ऑप्शन मिल रहा है, वाया फ़ोन और वाया ईमेल। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने पासवर्ड को रीसेट कैसे कर सकते हैं, फ़ोन के थ्रू यानी कि phone number के थ्रू या फिर ईमेल के थ्रू। तो आप यहाँ से किसी एक को सिलेक्ट कर ले। तो मैं यहाँ से वाया फ़ोन कर लेती हूँ। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें अपने phone number को दे देना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद नीचे की तरफ हमें वेरीफाई का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें फिर से दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है। पहला ऑप्शन है एसएमएस का, दूसरा कॉल का, यानी कि आपका जो ओटीपी है उसको आप किसके थ्रू मंगाना चाहते हैं, एसएमएस के थ्रू या फिर कॉल के थ्रू। तो मैं यहाँ पे एसएमएस पे क्लिक कर लूँगी। तो देख सकते हैं हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें अपने ओटीपी को डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद देख सकते हैं हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने नए पासवर्ड को बना लें। तो मैं यहाँ से नए पासवर्ड को बना लेती हूँ। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने पासवर्ड को बना लिया है। अब हमें नीचे की तरफ फिर से उसी पासवर्ड को डाल देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने पासवर्ड को बना लिया है। अब हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सेव का, तो हमें यहाँ से सेव कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो पासवर्ड है वो नया बन चुका है, यानी कि हमारा जो पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है। तो आप भी इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप अपने snapchat के password को पता कर सकते हैं। सो I hope कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching my video.